हम डिस्कस कर लेते हैं Fungal Infections। इसमें से सबसे पहले we will discuss about the Dermatophytes. ठीक है, अब Dermatophytes जो होते हैं ये सुपरफिशियल फंजा फंगाई होते हैं। ठीक है, सुपरफिशियल जो फंगस होती है हमारी बॉडी की उसको कहेंगे Dermatophytes. ठीक है, इस वजह से इसको डर्मा कहते हैं। अब इनकी बात ये होती है कि ये सुपरफिशियल होते हैं ना, तो इसका मतलब ये है कि जो हमारी स्किन होगी ना उसको ये इन्वॉल्व करेंगे। ये जो सुपरफिशियल हमारे पार्ट्स हैं लाइक नेल्स हैं, हेयर हैं, सुपरफिशियल जो होंगे सारे उनको इन्वॉल्व करेंगे। तो इस वजह से हम इनको क्या कहते हैं, Dermatophytes, which are the superficial fungi. फिर इनकी जो है तीन टाइप्स होती हैं। एक हमारे पास आता है ट्राइकोफाइटॉन, एक होता है Microsporum and third one is Epidermophyton. तो डर्मा डर्मा Dermatophytes जो हैं उनमें कौन कौन से आ जाते हैं, माइक्रोस्पोरियम, ट्राइकोफाइटॉन एंड एपिडर्मोफाइटॉन। फिर अब ये जो है हमारी आपकी जो स्टेप अप है उसमें एक टेबल बना होगा, उसमें इन्होंने इसकी सारी जो है क्लासिफिकेशन लिखी हुई है कि अगर ये इस पार्ट ऑफ बॉडी को इन्वॉल्व करेंगी तो हम इस फंगस को यह ये कहेंगे, अगर इसको इन्वॉल्व करेंगे तो ये कहेंगे। ठीक है, तो अगर ये हमारी बॉडी को इन्वॉल्व करती है, बॉडी पे फंगल इन्फेक्शन होता है, तो that is टीनिया कॉर्पोरिस। किसमें क्या क्या इन्वॉल्व होगा, इसमें बॉडी इन्वॉल्व होगी और ट्रंक इन्वॉल्व होगी। और क्या बनेगा, pink annular lesions. Annular means गोल गोल लीजन्स बनेंगे पिंक कलर के, इस तरह से। ठीक है, this is the Tinea corporis. क्यों कॉर्पोरिस है, because it is involving the body. ठीक है, ये देखें, तो इसको हम रिंग वर्म भी कहते हैं। जैसे एक रिंग वर्म होता है ना, इस तरह से गोल सा pink annular lesions ring worm. ठीक है, तो बॉडी को जब फंगस इन्वॉल्व करेगी तो वो इस तरह से लीजन बनाएगी रिंग वर्म की फॉर्म में, गोल गोल पिंक कलर के। फिर आता है अगर ये हमारी स्कैल्प को इन्वॉल्व करती है, as you can see in this figure, scalp है। ठीक है, क्या नोट कर रहे हैं आप इसके ऊपर, स्कैल्प के ऊपर बाल उतर गए हुए हैं उस जगह से जहाँ पे फंगल इन्फेक्शन हुआ हुआ है। आप डर्मा वार्ड में अगर गए हो, आपकी अगर वो डर्मा वार्ड अगर आप गए हो, वहाँ पे आपको कोई ना कोई बच्चा ज़रूर मिलता है जिसको ये हेयर का इन्फेक्शन होता है। ठीक है, बाल उतर उतर के घिर रहे होते हैं इतने इतने पैच की फॉर्म में। ठीक है, सो ये हमारा इन्फ्लामेटरी भी हो सकता है, नॉन इन्फ्लामेटरी भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे जो है ये क्या है, टीनिया कैपिटिस है, इसने स्कैल्प को इन्वॉल्व किया हुआ है फंगस ने। तो किस में होता है ये आपका एमसीक्यू भी आता है कि टीनिया कैपिटिस जो है ये किस किस एज में ज़्यादा कॉमन है। So this is common in children. ठीक है, और उसमें हमें क्या मिलते हैं, areas of scaling with hair loss. इस तरह से आपको एरियाज़ मिलते हैं हेयर लॉस के, पैची हेयर लॉस होता है।
फिर क्या है, अगर ये हमारी फंगस जो है ये हमारी नेल्स को इन्वॉल्व करे, as you can see in this picture, तो इसको हम क्या कहेंगे, टीनिया उनगियम, ठीक है। अब ये जो है ये किस एज ग्रुप में ज़्यादा कॉमन होता है, जिसमें ये फंगस जो है ये हमारी एल्डरली लोगों को इन्वॉल्व करेगा, ठीक है, जिसमें ये नेल्स को इन्वॉल्व करेगा। तो एल्डरली जो लोग होंगे उसमें नेल्स कॉमनली इन्फेक्टेड होते हैं। तो हमें क्या मिलेगा, थिक ओपेसिफाइड नेल्स मिलेंगे, as you can see in this picture. So इसको हम क्या कहते हैं, ओनिकोमाइकोसिस, ठीक है। आपने एक वर्ड पढ़ा था ओनिकोलाइसिस, याद है वो किस में था, सोरियासिस में, ठीक है। यहाँ पे ओनिकोमाइकोसिस है क्योंकि ये क्या है, माइकोसिस, ठीक है। It it actually tells that this is a fungal infection. Okay, next देखें, अगर ये हमारी फुट को इन्वॉल्व करती है, जैसे आपको नज़र आ रहा है फीट के नीचे आपको ये नज़र आ रहे हैं, ठीक है। This is the tinea pedis, इसको हम एथलीट्स फुट भी कहते हैं। और ये किसको इन्वॉल्व करता है, एथलीट्स है ना, तो इससे याद कर लें यंग एडल्ट्स में कॉमन होती है। हमें क्या मिलता है, स्केलिंग मिलती है, रेडनेस मिलती है जिसको हम कहते हैं एरिथेमा, एंड प्यूराइटिस भी मिल सकती है, मतलब ये इची भी हो सकती है, खारिश भी होगी, लाइक this, ठीक है। फिर आता है कि अगर ये फंगस हमारी ग्रोइन एरिया को और जो इनर थाइज वाले एरिया है वहाँ पर इन्वॉल्व कर ले स्किन को, तो that is known as tinea cruris. और ये किस में ज़्यादा इन्वॉल्व करेगा, अडल्ट मेल्स में। वहाँ पे भी हमें स्केलिंग मिलेगी, एरिथेमा रेडनेस मिलेगी, लेकिन ये स्क्रॉटम को इन्वॉल्व नहीं करता। यहाँ से मैं यहाँ पे मैंने गलती से एथलीट्स फुट लिख दिया है। इसको हम कहते हैं कि अगर ये हमारी क्रूरिस मतलब कि ग्रोइन एरिया को इन्वॉल्व करता है तो इसको हम कहते हैं जॉक इच, ठीक है। जॉक इच लिखना था यहाँ पे, ठीक है। ये देखें थाइस को इन्वॉल्व किया हुआ है, इनर थाइस को, और इसके साथ साथ ग्रोइन एरिया भी इन्वॉल्व हो सकता है, अडल्ट मेल्स में होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, टीनिया क्रूर, टीनिया जो है क्रूरिस, ठीक है। तो क्या क्या हो गया, सबसे पहले we had the tinea corporis जिसमें बॉडी ट्रंक इन्वॉल्व हो रही थी रिंगवॉर्म की फॉर्म में, टीनिया कैपिटिस जिसमें स्कैल्प इन्वॉल्व हो रहा था, बच्चों में ज़्यादा कॉमन होता है, नेल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं तो टीनिया उनगियम, अगर पाँव इन्वॉल्व हो रहे हैं तो टीनिया पेडिस, और अगर ग्रोइन एरिया वगैरह इन्वॉल्व हो रहा है तो टीनिया क्रूरिस, ठीक है, जिसको हम जॉक इच कहते हैं।
अब इसकी इन्वेस्टिगेशंस में अगर हम बात करें तो हम इसमें फंगल कल्चर भी करवा सकते हैं, मतलब फंगस को हम जस्ट लाइक बैक्टीरिया कल्चर कर लेंगे। और इसमें इसके बारे में थोड़ा सा आप आपके जहन में होना चाहिए कि जो फंगल कल्चर होता है ना, that is the most accurate test, ठीक है, जिसमें आपको पता चलता है कि ये जो है ना फंगल इन्फेक्शन है। तो आ, लेकिन हम फंगल कल्चर इसलिए नहीं करते क्योंकि वो फोर टू सिक्स वीक्स ले रही होती है ग्रो करने के लिए, ठीक है। ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए why we don't do cultures. Obviously इतना टाइम लेगी तो हमने क्यों करवाना है, ठीक है। तो लेकिन जो बेस्ट इनिशियल टेस्ट होता है ना, वो हमारा यही होता है कि हम स्क्रेपिंग ले लें, वो जगह जहाँ पे फंगल इन्फेक्शन हुआ हुआ है उसको हम उखाड़ के स्लाइड पे छोटे छोटे टुकड़े उसके रखा रख के माइक्रोस्कोप के नीचे जो है स्टेन करके ना के ओ एच स्टेनिंग से वो चेक कर लें। That is the best initial test, क्योंकि वो जल्दी हो जाता है, ठीक है। तो हमारे पास दो चीज़ें आती हैं इन्वेस्टिगेशंस के लिए, एक we have the microscopy और दूसरा है फंगल कल्चर, ठीक है। वो best accurate most accurate test is a fungal culture and best initial test is a K O H staining, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आता है कि अगर तो हेयर और नेल्स इन्वॉल्व नहीं हुए, सिर्फ स्किन इन्वॉल्व हुई है, तो हम कोई भी टॉपिकल, एनी टॉपिकल हम यूज़ कर सकते हैं, माइकोनाजोल, टर्कोनाजोल, ईकोनाजोल, कीटाकोनाजोल, ये चारों जो हैं इनमें से कोई भी टॉपिकल हम यूज़ कर सकते हैं अगर हेयर और नेल्स इन्वॉल्व नहीं हुए, सिर्फ स्किन इन्वॉल्व हुई है। लेकिन अगर हमारे जो हैं वो हेयर और नेल्स इन्वॉल्व हुए हैं तो फिर हम ये टॉपिकल एजेंट्स नहीं यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि जो टॉपिकल एजेंट्स होते हैं वो कैराटिन को पेनिट्रेट नहीं कर सकते, और जो हमारे हेयर हैं और जो हमारे नेल्स हैं इनके अंदर होती है कैराटिन बहुत ज़्यादा। तो टॉपिकल एजेंट्स अगर हम नेल्स पर या हेयर्स पर लगाएंगे तो वो उसको पेनिट्रेट कर नहीं पाएगी। तो फिर हमें क्या लेना पड़ेगा? हमें लेना पड़ेगा टर्बिनाफिन या इट्राकोनाजोल। टर्बिनाफिन और इट्राकोनाजोल जो होते हैं इनकी ट्रीटमेंट ये होती है कि जो फिंगर्स होती हैं उनके लिए हम सिक्स वीक्स के लिए अप्लाई करते हैं, मतलब जो नेल्स हैं, नेल्स की फिंगर्स के नेल्स हैं उनके लिए हम सिक्स वीक्स के लिए यूज़ करेंगे टर्बिनाफिन, और जो टोज़ होती हैं उनके लिए हम ट्वेल्व वीक्स के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर क्योंकि हमारी जो टर्बिनाफिन होती है ये हमारे लिवर फंक्शन टेस्ट को ख़राब कर सकती है, तो साथ साथ हमें एल एफ टीज़ करवाने पड़ेंगे। लेकिन दूसरा जो हमारे पास एक होता है that is ग्रीसोफल्विन, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि हम टर्बिनाफिन क्यों यूज़ करते हैं, ग्रीसोफल्विन क्यों नहीं यूज़ करते, तो ग्रीसोफल्विन जो है वो हमारा ट्वेल्व टू एटीन मंथ्स का कोर्स लेता है, ठीक है।
क्योर तो ये थर्टी टू फोर्टी परसेंट कर देता है, लेकिन बारह से अठारह महीने तक इसका कोर्स चलता है, जो कि इतना लंबा है, ठीक है। So griseofulvin is not given, terbinafine या इट्राकोनाजोल हम देते हैं क्योंकि वो six weeks to twelve weeks का काम होता है, six weeks for fingers and twelve weeks for toes, ठीक है। सो ये कुछ पॉइंट्स थे मैंने आपको बता दिए कि इन्वेस्टिगेशंस पॉइंट ऑफ व्यू से और मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर ये जो डेविडसन की थोड़ी सी मैनेजमेंट लिखी हुई है इसको आप रीड कर लें, अदरवाइज़ जो मैंने आपको बताया कि अगर सिर्फ स्किन इन्वॉल्व होगी तो हम टॉपिकल एजेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर नेल्स एंड हेयर इन्वॉल्व हो जाएंगे तो फिर टॉपिकल एजेंट्स पेनिट्रेट नहीं कर पाएंगे। So we give the oral agents, oral terbinafine देंगे, टर्बिनाफिन देंगे जो कि वीक्स में काम करेगी, इस वजह से देते हैं। लेकिन ग्रीसोफल्विन जो है वो ट्वेल्व टू एटीन मंथ्स लगाता है, इस वजह से हम उसको नहीं देते। So this is all about the treatment of these dermatophytes और Dermatophytes के बारे में सब कुछ। अब हम बात करते हैं एक आपकी जो है Tinea Versicolor की। अब इसका वर्सी कलर जो है ना, इसी से इसकी जो है एक डायग्नोस्टिक पॉइंट है वर्सी कलर, मतलब कि इसकी कलर जो है ना वो चेंजेस आती हैं, कलर चेंजेस आती हैं। जैसे आपको ये पिक्चर में नज़र आ रहा है कि ये जो इन्फेक्शन हुआ हुआ है ना, ये स्किन का जो नॉर्मल कलर है उससे डिफरेंट है, ठीक है। लाइक like, ज़रूरी नहीं है कि ये वाइट हो, ठीक है, हाइपो पिगमेंटेड भी हो सकता है, हाइपर पिगमेंटेड भी हो सकता है, ठीक है। हाइपो पिगमेंटेड क्यों होगा? Because of decreased melanin, ठीक है। मेलानिन जो है उसकी डिक्रीज सिंथेसिस की वजह से हाइपोपिगमेंटेड हो सकता है, और अगर मेलानोसोम्स की इनलार्जमेंट हो जाए तो क्या हो जाएगा, हाइपर पिगमेंटेड हो जाएगा। तो इस वजह से ये कभी कभार जो है कहीं कहीं ये हाइपोपिगमेंटेड मैक्यूल्स बनाएगा और कहीं कहीं ये हाइपर पिगमेंटेड मैक्यूल्स बनाएगा। कौन सा ऑर्गेनिज्म इसमें इन्वॉल्व होता है? मैलासीजिया फर्वर, ठीक है। ये आपको ग्रुप भी दिखाया हुआ है। सो ये देखें नीचे वाली पिक्चर में भी कि इसमें कलर जो है वो नॉर्मल स्किन से डिफरेंट है। So this is known as versicolor. ये वाला भी देखें, ये सराउंडिंग स्किन से रेड रेड आपको ब्राउन ब्राउन फील हो रहा है, ठीक है। ये सारी पिक्चर्स देखें, आपको समझ आ रहा है ना कि किस तरह से हम इसको आइडेंटिफाई कर रहे हैं। Because of variation in colour, hypo and hyper pigmented. देखें ये हाइपर पिगमेंटेड है और ऊपर हाइपो पिगमेंटेड था, डिपेंडिंग अपॉन मेलानोसाइट्स हैं या नहीं, ठीक है। तो ये हमें कैसे नज़र आते हैं? वेल डिमार्केटेड, पता चल रहा होता है ये ये जगह है, हम इसको डिमार्केट कर सकते हैं ना, इसको लाइन, इसकी बाउंड्री बना सकते हैं कि ये है, ये है, तो वेल डिमार्केटेड। ज़्यादातर कहाँ होते हैं? ट्रंक पे। आपको जितनी भी पिक्चर्स दिखाई हैं वो सारी ट्रंक एरिया में थी। हाइपर और hypopigmented brown to tan to white colour के होते हैं। ज़्यादातर किस में होते हैं? एडल्ट्स में होते हैं। और इसकी जो कॉज होती है वो ये होती है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपको एक जैसे कुकिंग कर रही होती हैं मोस्टली फीमेल्स, तो उस दौरान बहुत ज़्यादा क्या होता है, स्वेटिंग होती है, स्वेटी कंडीशंस होती हैं या ह्यूमिडिटी होती है। इसके अलावा humid hot hot humid weather है और एक्सेस स्वेटिंग है, स्किन ऑयल्स हैं, उसकी वजह से ये हो जाता है फंगल इन्फेक्शन। किसका? Tinea Versicolor का, मैलासीजिया फर्वर। ठीक है, अब इसकी जो है करेक्टरिस्टिक अपीयरेंस होती है, जैसे आपको ये नज़र आ रही है, these are the spaghettis with meat balls. ठीक है, ये नीचे आपको स्पेगेटीज़ नज़र आ रही हैं और ऊपर मीट बॉल्स नज़र आ रहे हैं। तो इसकी जो हम जब के ओ एच स्टेनिंग करते हैं इसकी, तो हमें करेक्टरिस्टिक इसकी नज़र आती है spaghetti and meat ball pattern. ठीक है, as you can see here. वो कैसे कि जब हम के ओ एच स्टेनिंग करते हैं तो ये आपकी यीस्ट के बॉल्स बने होते हैं, ये देखें, this these are just like the meat balls. और ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ये बाकी सारे, these are the hyphae, ठीक है, जो कि आपको नज़र आते हैं जस्ट लाइक स्पेगेटी। तो इस तरह की जब के ओ एच स्टेनिंग में आपको मीट बॉल अपीयरेंस नज़र आती है, meat balls and spaghetti appearance, this is actually of the Tinea versicolor. ठीक है, और इसका जो ट्रीटमेंट होता है वो just like others anti fungals हम देते हैं और एंटी फंगल्स देते हैं और इसके अलावा सेलेनियम सल्फाइड का लोशन लगा देते हैं। ठीक है, so this is all about the anti fungals, जिसमें we discussed about the dermatophytes and the Tinea versicolor, और उनका जो है डिफरेंट हमने देखा कौन कौन से एरियाज़ को इन्वॉल्व करते हैं, कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं, और Tinea Versicolor की स्पेसिफिसिटी हमने बात की कि हाइपो और हाइपर पिगमेंटेड लीजन्स बनते हैं in the form of pictures हमने देखी, और इन्वेस्टिगेशंस इन सब की सेम होती हैं फंगल इन्फेक्शंस की, या तो कल्चर करवा लो या के ओ एच, डिफरेंस मैंने आपको बता दिया। और ट्रीटमेंट का भी मैंने आपको बता दिया कि Dermatophytes में किस तरह से ट्रीट करेंगे, और यहाँ पे आप सेलेनियम सल्फाइड याद रखें, बाकी एंटी फंगल्स आपके चलते रहते हैं साथ साथ। तो so this is all about anti fungal. इसका कोई मुझे एस एस सी क्यू तो नहीं मिला, लेकिन it is important for you M C Qs, और ओवरऑल जो है इसके बहुत से क्लिनिकल केसेस आते हैं वार्ड्स में, so you should know about it. So this is all about it.